Hello dear students, welcome back to the Meritorious. Class twelfth chemistry के PYQs की हमने शुरुआत कर दी है इस वीडियो से। और अगर किसी बच्चे को ऐसा लग रहा है कि एक जो सब्जेक्ट है उसका पहले कर देना चाहिए वरना वीडियो जो है बिखर जाएंगी, तो उसके लिए बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं बिल्कुल ऑर्गेनाइज्ड मैनर में और मैं बिल्कुल जो है हर वीडियो जो जिस कैटेगरी की है उसकी पी उसकी जो प्लेलिस्ट है उसको मैं बना रहा हूँ। तो प्लेलिस्ट में जाकर आपको सीक्वेंस वाइज किसी भी सब्जेक्ट की पूरी के पूरी वीडियोज़ एक साथ मिलेंगी, ठीक है। तो इसके पीछे का एक रीज़न और ये भी था कि मैंने सोचा कि केमिस्ट्री की शुरुआत भी हम कर ही लेते हैं, ताकि कुछ बच्चे सिर्फ केमिस्ट्री के लिए आते हैं, फिज़िक्स उनका जो है स्ट्रॉन्ग रहता है तो उन्हें जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहती है। तो इसलिए क्या रहेगा कि उससे सारे तीनों तीनों सब्जेक्ट्स एक, एक साथ चलते रहेंगे। और बायोलॉजी क्योंकि मैं पढ़ाता नहीं हूँ, बायोलॉजी में नहीं पढ़ाता हूँ, इस वजह से जो है बायोलॉजी के लिए अगर फैकल्टी से बात होकर उन्होंने वक्त निकाल के अगर कर दिया बहुत अच्छी बात है, वरना बायोलॉजी का कमिटमेंट तो मैं नहीं करता हूँ। बाकी मैंने जो है आपका ये फिज़िक्स और केमिस्ट्री ये दोनों के दोनों इंग्लिश हिंदी मीडियम दोनों में बनाए हैं। अगर हम चलें यहाँ पर तो मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर आपको इंग्लिश मीडियम में दिख रहा होगा और मैं आपको हिंदी मीडियम में भी बताता हूँ। हिंदी मीडियम में भी यहाँ पर है। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों का मैंने जो है इसको बनाया है, ठीक है। दोनों में टाइप किया है, कुछ गूगल ट्रांसलेट से ट्रांसलेट किया, फिर उसको जो है क्रॉस चेक किया है पेपर से। तो हिंदी में भी आपको जो है ये पीडीएफ मिल जाएगी। इसकी पीडीएफ आपको पता है कहाँ पर मिलेगी, अपना जो Telegram Channel है वहाँ पर मिल जाएगी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में। और आपको ऐप भी जो है इंस्टॉल कर लेना चाहिए, ऐप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Android App है, आईओएस के लिए हमने जो है अभी डेवलप नहीं करवाई है ऐप। तो चलिए बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं। इंग्लिश मीडियम का ही एनालिसिस हम करेंगे यहाँ पर। ऑब्जेक्टिव की बात करें तो ऑब्जेक्टिव 2011, 12 और 13 में पूछे गए थे, ठीक है। 11, 12 और 13 में ऑब्जेक्टिव पूछे गए थे। फिर उसके बाद में 14 से लेकर तो 22 तक ऑब्जेक्टिव्स इस चैप्टर से नहीं आए थे, ठीक है। फिर 23 में जो ऑब्जेक्टिव आए, क्योंकि ब्लूप्रिंट चेंज कर दी थी 23 में उन्होंने, तो ये दो ऑब्जेक्टिव्स इसके अंदर आए थे, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला पूछा है और मोलालिटी मोलारिटी ऑफ वाटर पूछा है इन्होंने, मोलारिटी ऑफ वाटर पूछा है। जो ऑब्जेक्टिव पिछले जो 11, 12, 13 के थे उसमें रिपीट, उसमें से रिपीट नहीं हुए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव्स फार्मूला बेस्ड वो देते हैं, ऑब्जेक्टिव्स जो है छोटे छोटे कंसेप्ट्स पर देते हैं, और दो दो मार्क्स के क्वेश्चन भी अब जो है छोटे छोटे कंसेप्ट्स पर देना शुरू किए हैं उन्होंने। 2011 में डायरेक्ट 5 मार्क्स का क्वेश्चन आया था इसमें।
ठीक है। उसके और में भी 5 मार्क्स का है, लेकिन 2 क्वेश्चन उन्होंने बना के दिए थे, ठीक है। 5 डिफरेंस बिटवीन पॉजिटिव डेविएशन और नेगेटिव डेविएशन, ये अपने को लिखना है। और कांस्टेंट बॉइलिंग मिक्सचर किसे बोलते हैं, एजियोट्रॉपिक मिक्सचर, उसके बारे में लिखना है। ये 2 मार्क्स का सवाल था। फिर उसके और में उसके उसके साथ उसके और में नहीं, उसके साथ इन्होंने difference between ideal non ideal solution के बारे में भी दे दिया था, जो कि 2 प्लस 3 मार्क्स का ऐसा ऐसा कुछ उन्होंने लिख कर दिया था, ठीक है। 2012 में अगर अपन देखें तो राउल्स लॉ आया है और डेरिवेशन आया उसका नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट के लिए, ठीक है। उसके अलावा जो है उसके और में आपको एक मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट का क्वेश्चन 1 मार्क का देखने के लिए मिला है, और उसके बाद उसी में क्वेश्चन उन्होंने जो है एक न्यूमेरिकल जोड़ा है। तो न्यूमेरिकल, ये जो टॉपिक आपको नज़र आ रहा है, इस इस टॉपिक पे न्यूमेरिकल्स बहुत आते हैं, ठीक है। ये वाला जो टॉपिक है आपका, जिसको एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट या डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट बोल सकते हैं, इस पर जो है न्यूमेरिकल आते हैं। आगे भी आप देखेंगे इस पर न्यूमेरिकल आते हैं, ठीक है। और न्यूमेरिकल इन जनरल किसी भी किसी भी टॉपिक पर वो दे सकते हैं। फिर उसके बाद 2013 में राउल्स लॉ एक्सप्लेन जो है वो सॉरी रिपीट हुआ था, राउल्स लॉ जो है वो रिपीट हुआ था, ठीक है। How can molar mass of non volatile solute, यही डेरिवेशन ऐसा का ऐसा ही इन्होंने 12 से रिपीट करके 13 में दे दिया था, और उसके और में जो है इन्होंने एक न्यूमेरिकल दिया था ऑस्मोटिक प्रेशर पर। 2014 में मोलारिटी और मोलालिटी की डेफिनेशन इन्होंने 4 मार्क्स में दी थी और 2 मार्क्स में क्वेश्चन दिया था एक, है ना, 4 और 2 मतलब 6 मार्क्स का उन्होंने ऐसा कुछ था शायद 6 मार्क्स का, तो 4 और 2 का ये था और उसके और में 4 और 2 का ऐसा आया था, ठीक है। तो इस तरह का जो है 6 मार्क्स के क्वेश्चन थे उसकी ब्लूप्रिंट में, क्योंकि उन्होंने ऑब्जेक्टिव हटा दिए थे 2014 से, मैंने पहले ही बता दिया आपको, ठीक है। तो ये जो है एक न्यूमेरिकल है। फिर उसके बाद में हेनरीज लॉ और नॉर्मेलिटी पूछा है, और उसके और उसके बाद उसके अलावा जो 2 मार्क्स का क्वेश्चन है उसमें भी उन्होंने एक न्यूमेरिकल पूछा है नॉर्मेलिटी पर। नेक्स्ट थर्ड बार जो है उन्होंने राउल्स लॉ रिपीट किया था और फिर फोर्थ डिफरेंस बिटवीन पूछ लिए आइडियल और नॉन आइडियल सॉल्यूशंस के अंदर। और बर्कले हार्टले मेथड एक बहुत इंपॉर्टेंट मेथड हुआ करती थी ये, आप अब तो काफ़ी सालों से, मतलब पिछले 7-8 सालों से इन्होंने पूछी ही नहीं है ये, और मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं गुम हो गई है ये, डिलीट भी हो गई होगी। तो बर्कले हार्टले मेथड पहले बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करती थी ऑस्मोटिक प्रेशर के लिए, ठीक है। फिर 2016 में इन्होंने जो है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट के बारे में पूछा है, मोलल एलिवेशन कांस्टेंट क्या होता है, इसके बारे में 6 मार्क्स का क्वेश्चन दिया है। उसके और में 2 और 4 के इन्होंने बांट कर क्वेश्चन दिए थे, जिसमें से 2 मार्क्स का जो है डिफरेंस बिटवीन था आइडियल नॉन आइडियल में, और एक जो है इन्होंने ऑस्मोटिक प्रेशर पे न्यूमेरिकल पूछा था। तो ऑस्मोटिक प्रेशर पे 2 बार न्यूमेरिकल आ गए, इसके पहले भी अपनों ने देखा न्यूमेरिकल। उसके बाद अगर हम देखें तो मोलारिटी और मोलालिटी में डिफरेंस बिटवीन पूछा है, जो कि रिपीटेड क्वेश्चन है। अगेन कहाँ से रिपीटेड है वो आपको मालूम है, 2014 का रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। अब डायरेक्टली अपन चलते हैं यहाँ पर, ठीक है, डायरेक्टली हम चलते हैं 2021, 22, 23 को एनालाइज करने, क्योंकि आपको मालूम है ऐसा क्यों करते हैं हम, ऐसा इसलिए करते हैं हम ताकि हमें पता लगे कि इस, इसके पिछले 10 सालों में से और पिछले 5 सालों में से कितना रिपीट हुआ है। तो इन्होंने पीपीएम के बारे में पूछा है, पार्ट्स पर मिलियन, और पार्ट्स पर मिलियन जो है वो मेरे ख्याल से रिपीटेड नहीं है पिछले पाँच सालों में, ये है है रिपीटेड है, 2017 का रिपीटेड क्वेश्चन है ये। और मोलारिटी, मोलालिटी पूछा है, पाँच पाँच सालों का ही रिपीटेड क्वेश्चन है। राउल्ट्स लॉ पूछा है, पाँच सालों का ही रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। और उसके अलावा जो है फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन क्या होता है वो उन्होंने पूछा है तीन मार्क्स में क्वेश्चन, जो कि मेरे ख्याल से जो है पाँच सालों का तो रिपीटेड नहीं है, बल्कि अगर हम देखें तो पिछले दस सालों में से भी ये क्वेश्चन जो है रिपीट नहीं हुआ। एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट का ज़रूर आया था, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट का इन्होंने पिछले दस सालों में से कभी भी इन्होंने नहीं दिया है, ठीक है। तो ऐसा भी होता है, जैसे अगर पाँच सालों में से अगर कोई क्वेश्चन रिपीट नहीं हुआ तो दस सालों में से भी नहीं होता। ये आपको पहले भी फिजिक्स में मैंने आप लोगों को बताया है। 2022 के क्वेश्चन देखें तो मोलालिटी ऑफ वाटर, ठीक है, मोलालिटी ऑफ वाटर का जो क्वेश्चन है ये ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन है 2011 का, ये इन्होंने सब्जेक्टिव में दो मार्क्स में दिया है, ठीक है। फिर डिफाइन, उसके और में डिफाइन मोलारिटी ये पूछ लिया उन्होंने, और उसके बाद जो है दो मार्क्स के जो क्वेश्चन था, दो मार्क्स का ही था उसमें भी, मतलब दो, दो के और में दो ही दिया था उन्होंने, और फिर उसके बाद में सेकंड क्वेश्चन भी दो, दो के और में दो ही दिया था। तो यहाँ पर मोलारिटी या मोलालिटी कैलकुलेशन के लिए न्यूमेरिकल दिया है और एक न्यूमेरिकल ऑस्मोटिक प्रेशर पर दिया है। तो ज़्यादातर हम देख रहे हैं ऑस्मोटिक प्रेशर पर ज़्यादा न्यूमेरिकल आ रहे हैं। 2023 में अगर हम देखें तो मोल फ्रैक्शन की उन्होंने डेफिनेशन दी है और सॉल्यूशन की डेफिनेशन दे दी है डायरेक्टली, ठीक है। मतलब अगर कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ाने वाला कोई भी होता है या कोई भी पढ़ने वाला बच्चा होता है, ये ये मतलब उसको उसके एक्सपेक्टेशन में, उसके गुमान में ही नहीं रहता है कि इतनी सिंपल सी डायरेक्टली सी डेफिनेशन वो पूछ लेंगे सॉल्यूशन की। ऐसा MP Board में अब होने लगा है, बार बार मैं आप लोगों को ये बात बोलता हूँ। इसलिए जो है अगर आपको यानी कि पढ़ना है तो एक एक चीज़ आप जो है मतलब पॉइंट वाइज एक एक कंसेप्ट जो है, छोटे छोटे कंसेप्ट्स भी जो है आपको पढ़ने पड़ेंगे। आपको जो है कोई भी चीज़ छोड़ने की परमिशन नहीं है। यहाँ पर यहाँ पर जो क्वेश्चन आया है कैलकुलेट द मोलर मास के ऊपर आया हुआ है, ये राउल्ट्स लॉ पे एक क्वेश्चन है, ठीक है, मोलर मास पे एक क्वेश्चन है, और उसके और में जो है इन्होंने एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट पर क्वेश्चन दिया है। तो ये जो है 2023 तक का जो है अपने सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों दोनों क्वेश्चन का एनालिसिस है, ठीक है। तो इन्हें जो है आपको करने का मैं तरीका बता देता हूँ कि आप किस तरह से इन्हें करें। आप पिछले पाँच साल के क्वेश्चन कर लो, दस साल के मैंने ही मैंने आपको जो है ऐसे ही एक तरह से एनालाइजेशन के लिए दिए हैं कि दस साल में से बहुत ज़्यादा रिपीट नहीं हुआ। छः से दस साल के जो होते हैं उसमें से ज़्यादा रिपीट नहीं होता है, ज़्यादा रिपीट होता है पिछले पाँच साल में से, या तो फिर होता ही नहीं है, या तो पिछले पाँच साल में से देते हैं या फिर ऐसा कोई सा नया क्वेश्चन बना के दे देते हैं जो होता तो सिंपल है लेकिन रिपीटेड नहीं होता है। तो इसलिए बिल्कुल हम सिर्फ रिपीटेड पर जो है भरोसा करके नहीं जा सकते, ये ये बात आपको पता है। इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी आप लोगों को मालूम है, Telegram Channel और अपने जो है ऐप है उसमें फ्री मटेरियल में जाकर इस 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 पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching for this video, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।